Guru Prerana Shrimali जी। आ, मैं आ, सिर्फ ये कहकर पहचान नहीं सीमित करना चाहता कि आप जयपुर घराने से ताल्लुक रखती हैं या जयपुर घराने की कलाकार हैं, बल्कि मुझे लगता है कि आ, kathak की जो मौजूदा स्थिति है उसमें एक बहुत सशक्त नाम है, बहुत मजबूत नाम है और देश विदेश का जाना हुआ माना नाम है। बहुत बहुत स्वागत है प्रेरणा जी आपका।
धन्यवाद।
kathak के हवाले से बातचीत शुरू करते हैं क्योंकि इंटरव्यू उसी को लेकर है। तो आ, कुछ सवाल जो एक कलाकार से पूछे जाने बहुत जरूरी होते हैं और जिसका जवाब वो कलाकार कई बार दे चुका होता है, लेकिन हर एक नए इंटरव्यू में उसकी औपचारिकता करनी होती है। तो सबसे पहला सवाल तो यही होगा कि जयपुर में जब परिवार में कोई ऐसी kathak की परंपरा नहीं थी या कोई इस तरह की परंपरा नहीं थी, वहां पर kathak का आपके जीवन में आना, ये क्या बहुत ही एक, एक कैसे याद करते हैं आज आप इसको, और था क्या ऐसा हुआ क्या कि फिर आपको लगा कि नहीं kathak करना है?
आ, मैं सच सच्चाई तो ये है कि kathak तो हो गया, कहते हैं ना कि kathak हैपन टू मी <laughs> क्योंकि मैं, मैं जब नाच सीखने लगी तो मुझे मालूम नहीं था कि मैं नृत्य सीख रही हूँ और ये कोई सीखने की चीज़ है, क्योंकि उस उम्र से शुरू किया और वो मम्मी पापा ज़्यादा जानते हैं, मम्मी खास तौर से जानती हैं जो अब नहीं है अभी। सो, uh, तो वो uh, शुरू हो गया तो पता लगा कि डांस सीख रहे हैं तो उसमें आनंद आ रहा है, मज़ा आ रहा है। बाद में थोड़े और बड़े हुए तो पता लगा अच्छा हम kathak सीख रहे हैं, और उसके बहुत बाद में पता लगा कि जयपुर घराना सीख रहे हैं। जयपुर में रहते हैं ये तो तय था कि पर पर यहाँ पर दरअसल बाद में फिर जब मैंने एनालाइज किया तो समझ में आया कि जयपुर में kathak के अतिरिक्त उस समय में जब मैं छोटी थी कोई और डांस लोक नृत्य के अलावा नहीं था, केवल kathak होता था। और जितने लोग kathak मतलब यहाँ डांस करते थे या सीखते थे उन सबका kathak आना बहुत ही सामान्य बात थी और बहुत ऐसी बात थी कि जिसमें अगर आपको नृत्य आता है तो आपको ताते ही तो आता ही होगा, क्योंकि kathak इतना घुला मिला है यहाँ के राजस्थान की संस्कृति में, खासतौर से जयपुर में, कि वो kathak तो मतलब एक बड़ी नॉर्मल बात है कि हाँ kathak है तो वो तो आता ही है, वो तो अपना ही है <laughs> ऐसा। सो, इसलिए kathak कैसे हो गया मैं नहीं कह सकती, पर जो हुआ वो kathak था, ये मुझे देर में पता लगा, ऐसा मैं कह सकती हूँ। और अ, परिवार में कोई किसी तरह का आ, हम लोगों का ऐसा माहौल नहीं है। आ, पापा तो एडमिनिस्ट्रेशन में रहे और आ, मम्मी घरेलू महिला थी और लोक संगीत बहुत आ, कहना चाहिए शिद्दत से गाना चाहती थी, गाती भी थी, सीख नहीं पाई क्योंकि पारिवारिक स्थितियों में, पर अच्छा गाती थी और उनकी मन की इच्छा मुझे लगता है उन्होंने पूरी की होगी मुझे नृत्य में डालकर। और हम हम मैं हम तीन भाई बहन हैं और हम तीनों में कोई ना कोई संगीत का संस्कार है और वो मम्मी की वजह से है और बाकी परिवार से इसका कोई लेना देना नहीं है।
हालांकि आपका बचपन अगर हम बात करें साठ के दशक के आसपास की, तो तब तक बहुत हम बहुत आधुनिक तो नहीं हुए थे, लेकिन इतने हो गए थे कि हाँ डांस को देश के कुछ हिस्सों में स्वीकार किया जाने लगा था। लेकिन आपके परिवार में चूंकि कोई पृष्ठभूमि नहीं थी, पिताजी प्रशासनिक सेवाओं में रहे, क्या कभी कोई इस तरह का मतलब किसी ने पड़ोसी ने आके कहा क्या कि ये क्या सिखा रहे हो, क्यों सिखा रहे हो, क्या करेगी सीख कर, इससे क्या फायदा होगा? और ये जो इससे क्या फायदा होगा, ये जो प्रश्न होता है, क्योंकि हम लोग मानव स्वभाव से हर चीज में फायदा जरूर ढूंढ लेते हैं, तो ऐसा कुछ हुआ बचपन में?
आ, ऐसा बचपन में आस पड़ोस से कितना हुआ नहीं हुआ, पर परिवार से ही बहुत हुआ। और परिवार से ही बहुत हुआ क्योंकि मैं बहुत ही ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण परिवार से आती हूँ, राजस्थान के, और ज्योतिषी मेरे दादा ज्योतिषी थे, और तो वो सारा पारिवारिक जो संस्कार था उसमें नृत्य तो कहीं आता ही नहीं था। शौक के लिए कर लिया बचपन में ठीक है, पर उसे आगे लेके चल देंगे और उसमें कुछ आगे करियर बनाने की बात सोच लेंगे, ये तो खैर उस समय करियर तो सोचा ही नहीं जाता था कि लड़कियां कुछ बना लेंगी, पर उसको लेके मैं आगे निकल जाऊंगी। मेरे अपने परिवार के बहुत ही हमारे बिल्कुल सीधे सीधे संबंधियों ने मम्मी औरों को बहुत सुनाया होगा और सुनाया है, मुझे मालूम है, पर सौभाग्य से वो मेरे तक नहीं पहुंचा क्योंकि वो मम्मी पापा ने अपने तक रखा। और वो मेरी जो तुरंत कहते हैं ना इमीडिएट फैमिली, कि मेरे दो भाई और मेरे मम्मी पापा, इन लोगों को इस बात से कोई एतराज नहीं था और वो लोग चाहते थे कि मैं अपने काम में आगे बढ़ती रहूं और उन्होंने पूरा पूरा सहयोग आज तक भी देते हैं। सो ये आ, सबसे बड़ी बात रही कि चीजें बहुत ज्यादा क्योंकि मैंने विवाह नहीं किया तो ये भी एक बहुत बड़ा मुद्दा बनता था उस जमाने में, तो आज तो इतना नहीं है पर उस समय तो बहुत था। और उसमें वो इसलिए नहीं किया कि मेरे को डांस करना है और मुझे नृत्यांगना बनना है, और उस समय नृत्यांगना बनने के लिए ऐसा लगता था कि शायद ऐसा करना चाहिए, तो और सूझता ही नहीं था कुछ और नृत्य के अलावा। तो उस समय का ये निर्णय लेना बहुत, अब मुझे लगता है बड़ा क्रांतिकारी कदम मेरी माँ के लिए भी रहा होगा। <laughs> मेरे लिए तो इतना नहीं, पर मेरी माँ के लिए बहुत रहा होगा कि उन्होंने बहुत कुछ सहन किया होगा और सुना होगा और उस पर क्या जवाब दिया होगा मुझे आज तक नहीं मालूम, पर वो उसे ढाल की तरह रखे रही अपने सामने और मुझ तक नहीं आने दिया। तो ये आ, मतलब पड़ोसियों ने नहीं जितना कि संबंधियों ने कहा, ये सच्चाई है।
एक चीज एक चीज और इसी वक्त चूंकि बचपन की ही बात चल रही है लगभग लगभग, अपना जो स्कूल के डेज याद करती हैं तो कैसे दिन याद आते हैं? मतलब प्रेरणा जी शुरू से इतना डिसिप्लिन वाली थी या कुछ शरारत वरारत बचपन में की आपने?
<laughs> डिसिप्लिन तो मुझे पता नहीं कैसे कहाँ से गुट्टी में आ गया, पर शरारत मैंने ज़रूर की होगी। और बहुत बड़ी शरारत आपको मैं बताती हूँ कि शेयर कर लूँ ना?
जी जी बिल्कुल।
सो <laughs> uh, मैं बचपन से लड़कों के साथ पढ़ी आठवीं क्लास तक, तो वो भी उस समय में बड़ी एक अद्भुत बात होती थी कि को एजुकेशन में मेरी पढ़ाई हुई आठवीं तक, और उसके बाद फिर अवेलेबल ही नहीं था, मतलब उसके बाद तो नव-, नवीं क्लास से तो लड़कियां अलग लड़के अलग ऐसा हो जाता था। सो, uh, जब पहली बार मैं नवीं क्लास में मम्मी ने एडमिशन पापा ने दिलवाया जिस स्कूल में, यहाँ का बड़ा स्कूल था जयपुर का महाराजा स्कूल, तो जब मैं क्लास में गई तो चारों तरफ लड़कियां ही लड़कियां देखी तो मैं तो दंग हो गई। मैंने कहा इतनी लड़कियां यहाँ पे क्या कर रही हैं, क्योंकि मुझे आदत ही नहीं थी कि लड़कियां चारों तरफ दिखाई दे इतनी सारी। और वो लड़कियां दिखाई दी हैं और कहाँ को कहाँ को इतनी आवाज, बहुत बातें करती हैं लड़कियां। <laughs> तो मुझे लगा कि ये तो बहुत बात करती हैं, तो वो बातें कर रही थी और पहला ही दिन था स्कूल का। और उस समय घर में ये माहौल चल रहा था कि पापा का ट्रांसफर हो गया है उदयपुर और सरकारी उसमें, तो सबको उदयपुर जाना है। और माँ ने कहा कि नहीं बच्चों की पढ़ाई है इसलिए हम नहीं जाएंगे, क्योंकि आपको तो हमेशा बुला ही लिया जाता है वापस जयपुर, इसलिए आप जाइए और हम लोग नहीं जाएंगे। ये घर में तय हो गई थी बात और ये मुझे पता था। सो स्कूल गए और पहले दिन मेरे से बर्दाश्त ही नहीं हुआ, तो जैसे ही इंटरवल हुआ और हम लोगों को जैसे ही मैं नीचे उतरी और बहुत बड़ा, जैसे आप सोचें पुरानी हवेली का दरवाजा होता था बड़ा उस तरह का, बहुत वो सौ साल, उस समय भी सौ साल पुराना स्कूल था, बहुत पुराना स्कूल था, आज भी वो हेरिटेज साइट है। सो उसका दरवाजा और चौकीदार साहब बैठे हुए और वो जैसे बड़े दरवाजे जिसमें एक छोटा दरवाजा भी होता है ऐसे दरवाजे थे। सो uh, मैंने उनसे कहा, मैंने कहा मुझे घर जाना है। उसने कहा बेटा स्कूल तो अभी तो आधी छुट्टी हुई है, अभी थोड़ी घर जा सकते हैं। मैंने कहा पेट में दर्द हो रहा है बहुत ज्यादा, और भगवान जानता है कि कोई पेट में दर्द नहीं हो रहा था। तो मैंने कहा जी, मैंने कहा नहीं आप तो मेरे को जाने दीजिए, मेरे को मेरे इतना तेजी से पेट में दर्द हो रहा है, मुझे जाना है। पता नहीं उनको कैसे दया आ गई, उन्होंने मुझे जाने दिया। मैं स्कूल से निकली और मैंने घर आके और कहा कि मेरे को स्कूल नहीं जाना, कहा आज के बाद स्कूल नहीं जाएंगे। अब तो ये तो बड़ा, ये तो हमारे घर में बिल्कुल सुना ही नहीं जा सकता था कि स्कूल नहीं जाएंगे। तो मम्मी पापा ये कान खड़े हो गए, उन्होंने कहा ये क्या तरीका, ये कैसा हो गया कि स्कूल में, मैंने कहा जी स्कूल जाना ही नहीं है, मैं पापा के साथ उदयपुर जा रही हूँ। <laughs> जबकि घर में ये तय हो गया था कि ये उदयपुर नहीं जाएंगे कोई। मैंने कहा नहीं मुझे नहीं पढ़, मुझे पढ़ना ही नहीं है, अगर आप इस स्कूल में भेजेंगे तो मुझे तो जाना ही नहीं है, स्कूल ही नहीं जाना है। और मैं स्कूल आ, और मेरी वजह से पूरे परिवार को उदयपुर शिफ्ट होना पड़ा।
और क्योंकि मैंने बिल्कुल मना कर दिया कि मैं स्कूल जाऊंगी ही नहीं किसी भी तरह से। तो ये मैंने काफी बड़ी शरारत की थी इनफैक्ट।
जी जी। ये आ, Raaggiri के बहाने एक शरारत आपकी आज जरूर आपके जो ढेर सारे शिष्य हैं उनको पता चल गई होगी अब।
किसी को नहीं मालूम है ये। <laughs>
इसलिए मैंने कहा ना कि अब जो अब जो बच्चे आपसे सीख रहे हैं, अभी तो खैर सब ऑनलाइन सीख रहे हैं, लेकिन जब आमने सामने सीखना शुरू करेंगे और कोई अचानक पेट दर्द का बहाना लेकर आए तो आपको सतर्क रहना पड़ेगा। अच्छा, मैं अब आता हूँ kathak के सीखने की जो विधिवत आपकी तालीम है उस पर, और हम पंडित कुंदन लाल गंगानी पर भी बात करेंगे, अलग से विस्तार से करेंगे। लेकिन उससे पहले क्या कोई और शुरुआती गुरु भी आपके रहे, उनके बारे में बताइए। स्कूल में क्या किसी ने कुछ ऐसा आ, संगीत का या नृत्य का कुछ अलग से आपको सीखने का मौका मिला हो, तो अपने शुरुआती जो शिक्षा रही kathak की उसके बारे में थोड़ा सा मुझे बताइए।
मैंने विधिवत सीखना तो बाद में शुरू किया स्कूल में, क्योंकि यहाँ के हर स्कूल में डांस होता है, उस समय से होता है। और तो स्कूल में हम लोग डांस कर, मैं डांस करती ही थी। और मतलब मुझे याद ही नहीं है कि कोई समय मेरी याददाश्त जहाँ तक जाती है कि मैं डांस नहीं करती थी, ऐसा तो मुझे याद ही नहीं है। सो uh, स्कूल में भी डांस करते थे, स्कूल में ही पहले करते थे इनफैक्ट। और स्कूल में ही uh, बहुत अच्छे टीचर्स हुआ करते थे डांस के लिए, जो कि बाद में गुरु साबित हुए, कहना चाहिए लेटर ऑन। और तो स्कूल में पहला कार्यक्रम जब मेरा हुआ था, वो भी स्कूल के कार्यक्रम में ही मैंने शायद जहाँ तक मुझे याद पड़ता है नाचा है। और मैं उस समय पाँच साल की भी नहीं हुई थी पूरी। और रविंद्र मंच यहाँ का बड़ा मंच है, सबसे बड़ा उस वही होता था रविंद्र मंच, उस पे कार्यक्रम हुआ था। और मेरी माँ कहती हैं कि उस कार्यक्रम में तुम तीन लोग थे और तुम बीच में नाचती थी और तुम्हारी तुम तुम तब नाच सकती थी जब मैं तुम्हारे सामने बैठती थी, क्योंकि वो मम्मी का सामने बैठना जरूरी होता था। तो वो सामने बैठती थी तो मैं नाचा नाचती थी। और तो मम्मी बाद में कहती हैं कि उस दिन मैंने सोच लिया था कि अगर आज इसने कर लिया स्टेज पे तो ये इसकी झिझक टूट जाएगी, नहीं तो ये फिर कभी नहीं कर सकेगी। और इतिहास तो सामने है, सो मैं तो कर रही हूँ अभी भी। <laughs> सो तो उस वक्त वो कार्यक्रम स्कूल की वजह से ही हुआ और स्कूल में ही सीखा। तो विधिवत सीखना तो थोड़ा देर में शुरू हुआ, क्योंकि स्कूल में ही और कॉम्पिटिशन्स में, स्कूल के कंपटीशन में, इसमें उसमें कुछ ना कुछ करते रहते थे। और वो बहुत याद तो मुझे नहीं है, पर पहले पहला कार्यक्रम ये जो था ये स्कूल में सीखने के बाद ही हुआ था और kathak का हुआ था, ये मुझे याद पड़ता है। और जैसे स्कूल के जो फिर मैंने मेरे गुरुजी कुंदनलाल जी गंगानी, वो जयपुर में आ, आ गए थे और उस समय बहुत लोगों को नहीं सीख सिखाते थे वो, तो वो दादाजी के पास आए थे। ये बात मैंने कई बार कही है कि मेरे दादाजी के पास वो अपनी जन्म पत्री दिखाने आए थे, क्योंकि दादा मैंने जैसा कहा ज्योतिषी थे, तो दिखाने आए थे और मुझे देख के मम्मी को कहा कि इसको नाच सिखाइए, मैं सिखाऊंगा। मम्मी ने कहा नहीं नहीं स्कूल में करती है, काफी है। तो कह रहे नहीं नहीं इसको kathak सिखाते हैं। ये मम्मी के बाद में बताई हुई चीजें हैं। तो कहने लगी कि नहीं नहीं अभी तो ठीक है। और हमारे दादाजी वगैरह भी साथ में होते थे, तो नाच का इतना कोई माहौल बनने की बात नहीं थी। सो पर गुरुजी ने कहा और वो बात मम्मी पापा जी ने मान ली शायद, और विधिवत गंडा बांधा गया और पूजा हुई और फिर मेरी, मेरा शिक्षा, मेरी शिक्षा शुरू हुई। और छः महीने में गुरुजी ने मुझे यहाँ राजस्थान, ऑल राजस्थान कंपटीशन में उतारा और उसमें मुझे सेकंड प्राइज मिला, kathak में भी और लोक नृत्य में भी। और उसके छः महीने के बाद में फिर से कंपटीशन हुए, क्योंकि वो शायद टाइम के हिसाब से या मेरी एज के हिसाब से ऐसा होगा, तो मेरे को फिर से एक Rajasthan, all Rajasthan Kathak dance competition में उतारा, उसमें मैं फर्स्ट आई। और मेरी उम्र सात साल की थी और मुझे बहुत बड़ी शील्ड मिली थी, रनिंग शील्ड होती थी वो, जो मेरे से उठी नहीं थी और मेरे बड़े भाई ने स्टेज पर आकर उसको उठाया था। सो वो, क्योंकि मेरे से तो वो बहुत भारी थी, तो वो मुझे मिला था। तो विधिवत शिक्षा वहां से शुरू हुई कि वो गुरुजी घर आके सिखाने लगे, पर शुरू में सारा स्कूल में होता रहा। और इसके अलावा स्कूल में जब मैं हाई स्कूल में थी, इलेवेंथ क्लास में, टेंथ, हाँ इलेवेंथ में, टेंथ या इलेवेंथ में थी, तो उदयपुर से हम लोग वापस ट्रांसफर होके जयपुर आए, तो इलेवेंथ क्लास में वापस उसी स्कूल में मैं गई जहाँ से मैं भागी थी। और तो वहाँ उस स्कूल में सबको ही पता था कि मैं डांस करती हूँ, खास खासतौर से प्रिंसिपल को। तो उन्होंने कई साल से वो स्कूल, महाराजा स्कूल कंपटीशन में हिस्सा नहीं ले रहा था किसी भी डांस के कंपटीशन में। तो उस साल उन्होंने, क्योंकि मैं वहाँ थी और वहाँ के जो डांस टीचर थे वो मुझे अच्छी तरह से जानते थे, और उन्होंने कहा कि नहीं प्रेरणा का, प्रेरणा है तो वो डांस करेगी, और ऐसा करके उन्होंने, तो उस साल उस स्कूल को फर्स्ट प्राइज मिला डांस कंपटीशन में। तो वो भी एक कंपटीशन का मेरा अनुभव रहा कि जब मैं सालों बाद नाची थी और फर्स्ट प्राइज मिल गया। तो ऐसे इस तरह की चीजें तो हुई हैं और विधिवत शिक्षा उसके साथ साथ चलती रही थी।
देखा जाए तो, और बीच में नृत्य छोड़ भी दिया था बहुत लंबे समय तक।
ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राय रखें। इसके अलावा Raaggiri को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस करें, जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके पास जानकारी यानी नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। आप वक्त हो तो तुरंत देखें, नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं। हम आपको बता दें कि Raaggiri भारतीय शास्त्रीय संगीत के बारे में जागरूकता फैलाने का एक मंच है, जो एक रजिस्टर्ड ट्रस्ट है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खास तौर पर ये मुहिम चला रहे हैं, जिसका टाइटल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे।